हेलो स्टुडेंट केमिस्ट्री आप सभी को पता है कि केमिस्ट्री क्या होती है ठीक है बट जब आप स्टार्टिंग से केमिस्ट्री की नॉलिज रखने की कोशिश करते हो कि आपके पास कौन कौन से कुंसेट थी जिसकी वज़े से आपके पास केमिस्ट्री जो है हमारे पास मसलितों में आई ऐसे क्या reason थी जिसकी वज़े से हमने chemistry को भड़ा ओके और हम इसकी क्यों जुरूरत है इन सभी चीजों का question जो आपके मन में उबरते रहते हैं उनका answer आज आप इस वीडियो में देखोगे ओके तो basically हम plus one 11th class की chemistry की जो book है उसको cover करेंगे तो आपको starting में तो यही बता होना चाहिए कि chemistry actual में है क्या ठीक है अगर हम बात करें chemistry की तो chemistry को resign विग्यान कहते है ठीक है resign विग्यान अनू और उनके रुपांदर का विग्यान है ठीक है वल्लकिं molecules and their transformation का study करना हम आपस chemistry कहलाता है अगर हम development की बात करें कि आपके पास चूर साइन विग्यान है उसका विकास कैसे हुआ तो जैसे कि हम आप समझते है science की जो यह बारांच है chemistry बहुत पुराना विग्यान ही है ठीक है इसका अध्यान के वल इसके ग्यान के लिए नहीं किया गया था अपी तू इसके बीचे दो बहुत ज़ादा important reason थे किंचन की दो चीजों के आपको discovery करनी थी उसी के लिए जो आपके पास chemistry है उसका हमें अध्यान करनी की आवशकता महसूस हुई जो हमारे पुराने scientist थे उन्हें ये दो चीज़े क्या क्या थी जिसके लिए हमने chemistry को पढ़ा वो थे सबसे पहला philosopher's stone जिसे हम क्या कहते है पारस कहते है which would convert all peasant metals एकसामपल iron and copper into gold हम इसकी discovery करनी की नहीं डिसलिए जो पारस पत्थर है जो लोहे और ताम भी जैसी chemistry की खोज करना शूरू की थी और दूसरा था आपके पास elixir of life which would grant immortality immortality मतलब अमरत्व अमरित जिससे अमरत्व प्रापत हो जाए इन दो चीजों की discovery करने के लिए इन दो तिंक्स की discovery करने के लिए हमने chemistry को पढ़ने की खोशिच की हमने chemistry को पढ़ा के आके रहापा चो यह chemistry word है यह क्या है ओके अब बात करते हैं पुरानतन भारत के लोगों की सोच की ठीक है तो जो वो लोग थे उनको आदुनिक विज्ञान की उबने से बहुत पहले ही अनिको विज्ञानिक तत्यों की जानकारी थी वह उस ग्यान का उपयोग जीवन के विबिन खित्रों में करते थे अगर हम chemistry के विकास की बात करें तो यह मुख्यत ओह 1300 से 1600 CE में कीमिया और और आश्यद रसाइन के रूप में हुआ कीमिया वर्ट से आपका chemistry लिया गया था ठीक है आधुनिक रसाइन ने 28 थाबदी में यूरोब में एक एकल्पिक परमपराओं के बश्चाद अकार प्राप्त किया जो यूरोब में अर्बो द्वारा लाई गी थी पुरानतर भारत में chemistry को हम क्या क्या कहते थे रसाइन शास्त्र कहते थे ठीक है रस्तंत्र रस्क्रिया अथ्वा रस्विद्या कहा जाता था इसमें इन्होंने क्या क्या कि जो दातु कर्म है औुष्ध है कांती वर्दक है कांच रंचग इत्यादिस में संभलित होते थे ठीक है एंड उसके बाद जो सिंध में मोहन जो दाढ़ो और पंजाब में हडपा मैकी की योशना बदकुदाई से सिद्ध होता है कि भारत में रसायन की विकास की कहानी बहुत पुरानी है ठीक है फुरांत्विक परिमानों से यह पता चलता है कि निर्मान के लिए पकी इंटों का उप्योग होता था जैसे किसी नहीं घर बना रहे थे तो पकी इंटों का पहले से यूज होता था ऐसा नहीं है कि अभी से हम मिट्टी के बतनों का उतपादन अदिक मात्रा में किया जाता था उसमें भी इसमें हम्हा पता चलता है कि प्राचिंतमर सियनिक प्रक्रम इस चीज़ को माना चाता था जिससे हमाँ पास पता चलता है कि जो कैमिस्टरी की बरांच है जो कैमिस्टरी एट साइन शास्तर है वह अभी से नहीं बलकी बहुत पहले से इस अर्थ में प्रेजन था ठीक है इसको समझने के लिए फिर हमाँ पास न्यू डिसकावरिज हुई डिसकावरिज होने के बाद हमें पता चला कि एक्चवल में कैमिस्टरी है क्या ठीक है पहले लोग चांदी सोना और तामे जसे वस्टू को पिगला कर बिन बिन वस्टू म बनाते थे ठीक है और जैसे हमाँ पास टिन हो गया आरसेनिक हमें मिला ठीक है उसके शिल मिनाने के तामे की को ठोड़ता सुधारते थे लोग ठीक है और भारत में तामे के दातु कर्म का प्रारम उपमहादूइप में तामर्यू के प्रारम से शुरू हो गया था उनकी पुरा तात्विक प्रणाम है जिसमें हमें हो पता चलता है कि तामे और लोही की निश्कर्शन की तकनीक कि भारत में ही विकास हुई थी ठीक है और रिगवेट के अकॉर्डिंग अगर बात करें एक असे 420 बीसी में तो चरम सेंसकरन और कपास को रंगने का कारे होता था उत्तर भारत में काली पॉलिश वाली मिटी के बरतनों की सुनहिल चमक को दोराया नहीं जा सकता और अब यह यहाँ अब भी एक रसाइनिक रहस्यों है इन बतनों से पता चलता है कि बट्यों काताब कितनी दक्षता से नियंति दिया जाता था ठीक है तो अगर हम इसको कनिकल्यूजन पे आए तो जो आपके पास कैमिस्ट्री है वो बिसिकली तो आपके पास दो ही रीजन से हमने इस साइन शास्तर की बहुत जादा नौलेज पहले भी थी राइट अब अगर हम बात करें कि रसाइन विज्ञान का महत्व क्या है वाई वी नीड़ ता कैमिस्ट्री ठीक है तो विज्ञान में रसाइन विज्ञान की महत्वपूर्ण भूमी का है अब सभी को पता है जो प्र रसाइन विज्ञान के सिध्धानतों का वयवहारिक उपयोग विभिन खेत्रों जैसे मौसम विज्ञान, मस्तिक्षकी, कार्यो प्रनाली, कम्प्यूटर, प्रचालन तथा अवरको, ख्षारो, अमलो, लवनो, रंगो, वहुलको, दवाओ, साबुनो, अपमार्चको, धात अधि सहित, नीवन समागरी के निर्मान में लगे, रसाइनिक उद्योगों में होता है, रसाइन विज्ञान, राष्ट्र की अर्थवेवस्ता में भी बहुत है, तो बुमिका निहाता है, एकोनॉमी में ठीक है, भारत में जीवन स्थर को उंचा उठाने है, तो भोजन, स् आवशक्ताओं को पूरा करने में भी इसकी मेदबू मुमिका है, जैसे हमके पास ट्रीट्मेंट करने के लिए हम मेडिसीन का यूज करते है, तो उसमें हमें हमें कैमिस्ट्र की नॉलेज होती है, ठीक है, हमें कैमिस्ट्र के द्वारा ही मेडिसीन हमें कैसे बनानी है, इस जो रिसाइन में ग्यान है वो राश्टर के विकास में भी अतियादी के योगदान देता है ओके तो यह थी कुछ आपके पास इंट्रोड़क्शन फार यॉर केमिस्ट्री ठीक है तो यूनिट वन जो आपके पास रहेगा क्लास प्लस न के लिए इसके बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में अच्छे से डिसकस करेंगे राइट